नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनीष भारती और आप देख रहे हैं संस्कृति आईएएस यूट्यूब चैनल। साथियों, आज जिस मुद्दे पर हम बात करने वाले हैं वह मुद्दा जो है जीएस का प्रश्न पत्र दो जो है वहां से जाकर के आपके लिए जुड़ेगा। इस मुद्दे को बेहद संवेदनशीलता से देखना पड़ेगा। यह बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि यह मुद्दा जो है भारतीय समाज के साथ साथ भारतीय राजनीति पर और इसके अलावा भारत और उसके पड़ोसी राष्ट्र जो हैं उसके साथ उसका संबंध कैसा होगा यह भी तय करेगा। तो कहने का तात्पर्य है कि इस मुद्दा का प्रभाव बहुत व्यापक होने वाला है। मुद्दा क्या है? नागरिकता संशोधन कानून को लागू कराए जाने की बात की जा रही है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, ठीक है, तो जिसको आप शॉर्ट फॉर्म में CAA भी कहते हैं। 2019 में ही इस कानून को पास करा लिया गया था, लेकिन लागू नहीं हो पाया। इसकी वजह था कि उस वक्त इस कानून पर यह आरोप लगा कि यह कानून धार्मिक आधार पर भेदभाव करता है, जो कि हमारे संविधान के खिलाफ है। देश भर में इसके खिलाफ व्यापक हड़ताल हुआ था, प्रदर्शन हुआ था। शाहीन बाग की घटना आपको याद होगा, लंबे समय तक लोग शाहीन बाग में सड़कों पर जमे रहे थे। अंततः कोरोना का समय आ गया और कोरोना काल के वजह से वहां पर यह प्रदर्शन समाप्त होता हुआ नजर आया। तो 2019 में जो राजनीतिक मुद्दा बना था वह कहीं न कहीं Lok Sabha 2024 से पहले उस राजनीतिक मुद्दे को फिर से हवा मिल रही है, वह कानून जो है लागू होने के कगार पर है। तमाम बातें इसको लेकर के कही जा रही है। हम यह देखेंगे कि CAA जो है उसके तहत क्या नया प्रावधान किया गया है, अभी तक क्यों नहीं लागू हो पाया है। दूसरी बात हम ये समझेंगे कि भारत की नागरिकता किसी व्यक्ति को चाहिए तो उसके तहत क्या-क्या प्रावधान किया गया, संविधान इसके विषय में क्या कहता है। कोई व्यक्ति भारत की नागरिकता यदि त्याग करना चाहता है तो इसके लिए क्या प्रावधान किया गया है, CAA में ऐसी क्या बातें रखी गई है, इस कानून के तहत जोड़ा गया है जिसको लेकर के विवाद लगातार बना हुआ है। इन तमाम मुद्दों पर हम विस्तृत रूप में चर्चा करने वाले हैं। उससे पहले टॉपिक देखिए, CAA नियम तैयार, लोकसभा चुनाव से पहले होगी घोषणा। दरअसल जैसा मैंने कहा कि 2019 में ही कानून पास हो चुका है, लागू नहीं हुआ था। गृह मंत्रालय के एक अधिकारी के हवाले से यह सूचना आ रही है, यह जानकारी सामने आ रहा है कि सरकार जो है इस कानून को लोकसभा चुनाव जो कि मार्च और अप्रैल में प्रस्तावित है, हो सकता है 2024 का आगामी लोकसभा चुनाव की बात कर रहा हूं, तो उससे पहले सरकार जो है इस CAA कानून को लागू करा देगी। विपक्षी दलों का यह भी कहना है कि सरकार इस बहाने जो है लोकसभा चुनाव में बढ़त लेना चाहती है, सरकार को यह मुद्दा फायदा करता हुआ दिखेगा। इन मुद्दों पर भी हम विस्तार से चर्चा करेंगे। तो अभी ये समझ लीजिए कि सरकार के तरफ से बातें उभर करके सामने आया है एक गृह मंत्रालय के अधिकारी के तरफ से, ठीक है। बातें की जा रही है कि ऑनलाइन इसके लिए व्यवस्था किया जाएगा, पोर्टल के माध्यम से अप्लाई हो सकेगा। इन सभी मुद्दों पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे। सभी अखबार ने आज प्रमुखता से इस चीज को कवर किया है, government ready with rules for CAA.
Set to be notified before Lok Sabha polls announcement. ठीक है, इसको हम विस्तार से देखते हैं, प्रमुख बिंदु इसके तहत क्या-क्या है उस पर एक नजर दे लेते हैं। केंद्र सरकार लोकसभा चुनाव से पहले नागरिकता संशोधन अधिनियम CAA के नियमों की घोषणा कर सकती है। ध्यान रखना है, यह जो टॉपिक है वह आपके प्रीलिम्स और मेंस दोनों ही लिहाज से बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। ठीक है, तो इस टॉपिक को आप नोट करते चलिए। वैसे यह जो पूरा pdf है वह संस्कृति आईएएस के टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध करा दिया जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, लिंक चटका करके आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो वैसे आप चाहें तो इसको नोट करते हुए चले। इसमें एक प्रश्न प्रीलिम्स के स्तर का है, प्रश्न बहुत अच्छा है, UPSC के लेवल का है, तो आपसे उम्मीद की जाएगी कि आप पूरे लेक्चर को बहुत ध्यान से सुनिए और अंत में प्रश्न का जवाब जरूर दीजिए। दूसरी बात, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट का मैं लगातार कमेंट देख रहा था, डिमांड था कि सर प्रीलिम्स का प्रश्न तो देते ही हैं, इसके अलावा मेंस का भी प्रश्न दीजिए ताकि हम प्रैक्टिस कर पाएं। तो इस लेक्चर में एक मेंस का भी प्रश्न दिया गया है, तो वह भी हम चाहेंगे कि आप उसकी रूपरेखा तैयार करके कमेंट बॉक्स में लिखें। इसीलिए इस लेक्चर को बहुत ध्यान से शुरू से अंत तक देखना है। ठीक है, तो जैसा मैंने कहा कि घोषणा करने की बात की गई है और यह भी कहा गया है कि जो अधिकारी हैं गृह मंत्रालय के, उनके हवाले से कि यह जो पूरी प्रक्रिया होगी सरकार इसको ऑनलाइन करना चाह रही है। ठीक है, और ऑनलाइन कहने का तात्पर्य यहां पर एक और बात कहा गया है, सुविधा देने के लिए, इस प्रक्रिया को सहज बनाने के लिए कि जो भी आवेदक हैं वह अपने मोबाइल फोन के माध्यम से भी आवेदन कर सकते हैं। देखिए, अभी तक नागरिकता प्राप्त करने की जो प्रक्रिया रहती रही है उसमें डीएम की भूमिका बहुत रहा है। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, जैसे आप भी आईएएस ऑफिसर बन जाएंगे, उसके कुछ समय बाद जब आपकी पोस्टिंग होगी तो आप भी डीएम बनेंगे, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट। तो आपके जिम्मे एक काम यह भी होगा, नागरिकता के लिए लोग आपके पास अप्लाई किया करेंगे। तो यहां पर जब आप अभी अप्लाई होता है तो डीएम की भूमिका काफी अधिक होती है। लेकिन जब यह कहा जा रहा है कि मोबाइल फोन से हो जाएगा, ऑनलाइन माध्यम से होगा, तो यहां पर जो है डीएम की भूमिका इस काम के लिए सीमित हो जाएगी, इस बात को समझना है। लेकिन फिर भी काम रहेगा, डीएम के जिम्मे से ये काम नहीं हटाया जा रहा है, इस बात को पूरी तरह से ध्यान में रख करके चलना है। नियम जारी होने के बाद CAA को लागू किया जाएगा और पात्र लोगों को भारतीय नागरिकता दी जाएगी गृह मंत्रालय के द्वारा, या डीएम के तहत जब अप्लाई होगा तो वहां से जांच पड़ताल इसका किया जाएगा। योग्य उम्मीदवार अगर वाकई पाए जाते हैं तो उनको भारत की नागरिकता प्रदान कर दी जाएगी। अच्छा, यहां पर एक प्रश्न UPSC पूछ सकता है कि यहां पर अगर भारत की नागरिकता किसी को दे दी जाएगी तो क्या उसको मौलिक अधिकार मिल जाएगा? निश्चित तौर पर पहले नागरिकता अगर मिल जाती है तो भारत का संविधान प्रत्येक नागरिक को फंडामेंटल राइट देता है, जो कि संविधान के भाग तीन में शामिल है, छह भाग में इसे विभक्त किया गया है। तो ये सारे फंडामेंटल राइट जो है उस नागरिक को मिल जाएगा जो कि ये CAA के तहत भारत का नागरिक बनाया जाएगा। मामला क्लियर हो गया, ठीक है। क्या है नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019, इसको विस्तार से देख लेते हैं। एक शब्द यहां देखिए, संशोधन की बात की गई है। मैं पहले भी कई बार चर्चा किया हूं, जब भी मैं लॉ पढ़ाता हूं आपको कहता हूं कि सबसे पहले चीजों को ध्यान से समझिए। एक चीज ये देखना है कि इसका उद्देश्य क्या रहा होगा, कोई भी कानून आया तो उसकी जरूरत पड़ी क्यों, और यहां पर संशोधन है यानी कि इसके लिए इस मुद्दे से संबंधित पहले कोई ना कोई कानून रहा होगा, तभी तो संशोधन हुआ है, इसीलिए यहां पर तो देखिए इसके माध्यम से नागरिकता अधिनियम 1955, तो सबसे पहले आपके पास जो जानकारी होना चाहिए आपके ज्ञान के पिटारे में, वह नागरिकता अधिनियम 1955 की जानकारी होनी चाहिए। 1955 का जो ये जो अधिनियम है इसमें संशोधन किया गया है 2019 में, ठीक है, जो कि लागू भी हो गया, दो ये 10 जनवरी 2020 को लागू कर दिया गया। हालांकि इसके तहत अभी तक नागरिकता नहीं दिया गया है, जैसा कि मैंने बताया था कि विरोध प्रदर्शन हो गया था। Lok Sabha से 9 दिसंबर 2019 को यह पास हो गया था। फिर जैसा कि आप जानते हैं Lok Sabha के बाद राज्यसभा, यानी कि दोनों सदन से पास होना जरूरी है, तो 11 दिसंबर 2019 को राज्यसभा से भी पास हो गया था। और उसके बाद जब कोई कानून जो है राज्यसभा और Lok Sabha से पास हो जाता है तो राष्ट्रपति महोदय के पास जाता है, वहां पर राष्ट्रपति के हस्ताक्षर बनने के बाद कानून की शक्ल ले लेता है। तो 12 दिसंबर 2019 को यह कानून की शक्ल ले लिया गया था, लेकिन वही बात व्यवहारिक तौर पर समस्याएं थी, इसलिए लागू नहीं किया गया था। अब इसकी जरूरत समझी जा रही है कि समय के साथ इसे लागू कर दिया जाएगा। अब इसमें प्रावधान क्या किया गया है इसे समझ लेते हैं, बहुत ध्यान से समझिए। देखिए भारत के मैप को देखिए, मैंने पहले भी कहा था आपसे कि यह मुद्दा बेहद संवेदनशील है। कई वजहें जब मैंने बताई थी, भारत के समाज को प्रभावित करेगा, भारत की राजनीति को प्रभावित करेगा। इसके अलावा भारत और उसके जो पड़ोसी देश हैं उसके रिश्ते पर भी ये काफी असर छोड़ेगा। अब समझ लीजिए, इस कानून के तहत तीन देशों की चर्चा की गई है। मोटा मोटी चीजें मैं एकदम स्पष्ट आपको बता देता हूं, इन सब चीजों को आप बाद में पढ़ लीजिएगा, आपको pdf मिल जाएगा। तीन देश की चर्चा की गई है, सबसे पहले समझना है तीन देश में कौन कौन देश है। हमारा जो एक पड़ोसी है सदाबहार पाकिस्तान, तो पाकिस्तान की चर्चा की गई है। उसके बाद एक जो है बांग्लादेश, बांग्लादेश जो था पहले पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था, पूर्वी पाकिस्तान उसे कहते थे। 1971 में इसे इंदिरा गांधी के समय यह अलग हो गया और नया राष्ट्र बन गया बांग्लादेश, तो बांग्लादेश की चर्चा की गई है। और एक चर्चा की गई है अफगानिस्तान की, ठीक है। तो ये तीन देश की चर्चा की गई है। इस तीन देश में क्या होगा, धार्मिक आधार पर, ध्यान देना है, शब्द पे ध्यान दीजिए, धार्मिक आधार पर जिनका उत्पीड़न होगा, किनका, तो इसमें अल्पसंख्यक शामिल किया गया है, ठीक है। इस तीन देश के जो धार्मिक अल्पसंख्यक होंगे इन तीन देशों में, उनका यदि उत्पीड़न होता है, वो भारत में नागरिकता के लिए अप्लाई करते हैं तो CAA के माध्यम से उन्हें नागरिकता दी जाएगी। और इसके तहत इन तीन देश के जो हैं छह, ध्यान रखना है, छह गैर मुस्लिम समुदाय हैं। कौन है? गैर मुस्लिम। अब जब मैं यहाँ शब्द इस्तेमाल कर रहा हूं ना, इस शब्द को अगर आप सही से समझ जाएंगे तो आप यह जान पाएंगे कि विरोध की वजह क्या है। इन तीन देश के छह गैर मुस्लिम, तो गैर मुस्लिम यही एक शब्द जो है यहां पर कि बाकी को आप ये अधिकार दे रहे हैं तो मुसलमानों को क्यों नहीं दे रहे हैं भारत की नागरिकता, यहां पर उसकी चर्चा हम डिटेल से कर लेंगे, आप समझ जाएंगे। गैर मुस्लिम में कौन कौन शामिल हैं? देखिए हिंदू शामिल हैं, ठीक है, हिंदू के बाद सिख भी शामिल हैं, सिख के बाद ईसाई भी शामिल है, इसमें तीन हो गया। और ईसाई के बाद यहां पर पारसी शामिल है, और पारसी के बाद यहाँ पर जैन शामिल हो जाएंगे और जैन के बाद बौद्ध भी शामिल है। मामला समझ में आ रहा है? तो यहां पर छह ये अल्पसंख्यक हो गए। ये छह अल्पसंख्यक इन तीन देशों में हैं और इन्हें धार्मिक आधार पर प्रताड़ित किया जा रहा है, इनका उत्पीड़न किया जा रहा है। ये चाहते हैं कि भारत की नागरिकता प्राप्त करना, तो ये CAA के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। भारत के गृह मंत्रालय जांच पड़ताल करेगी और फिर इन्हें नागरिकता इस कानून के तहत दे दिया जाएगा। यहां पर गैर मुस्लिम जोड़ा गया, यानी कि पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के कोई मुसलमान है वह CAA के तहत भारत की नागरिकता नहीं ले सकता है। यहां एक बात ध्यान से समझना है कि ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं कि इन तीन देशों के मुसलमान को भारत की नागरिकता मिलेगी ही नहीं, ऐसा नहीं है। CAA के तहत बात नहीं मिलेगा। बाकी जो नागरिकता लेने के प्रावधान हैं, जो तौर तरीके हैं पहले से तय किए गए, उसके आधार पर कोई मुस्लिम भी इन तीन देशों का भारत की नागरिकता लेना चाहे तो मिल सकता है। जैसे कि अदनान सामी एक सिंगर है, उनका आपने सुना होगा, वह उसी प्रक्रिया के द्वारा लिए हैं जो कि अनुच्छेद पांच से ग्यारह भारत के संविधान में आर्टिकल पांच से ग्यारह जिस नागरिकता के प्रावधान की बात करता है उस प्रक्रिया के तहत जाना होगा, उसकी हम बात कर लेंगे। इसके तहत वजह क्या है समझ लीजिए, गैर मुस्लिम क्यों कहा गया है, क्योंकि ये जो है मैंने शब्द जोड़ा कि धार्मिक आधार पर उत्पीड़न हुआ और अल्पसंख्यक। ऐसा देखा गया कि भारत के जो पड़ोसी देश हैं, ये पाकिस्तान की बात कर रहा हूं, यहां पर अफगानिस्तान की बात कर रहा हूं, यहां पर बांग्लादेश की बात कर रहा हूं, इन सभी दे, देशों में, तीन देशों में ये जो समुदाय हैं वह अल्पसंख्यक हैं और इनका लगातार उत्पीड़न होता रहा है। इनकी जो आस्था है, इनके जो धर्म के मानने के तौर तरीके हैं, इनके जो धार्मिक स्थान है, धार्मिक पुस्तकें हैं, रीति रिवाज हैं, उन पर चोट होता रहा है और इन्हें कन्वर्जन कराया जा रहा है। यानी कि जो हिंदू हैं उस पर दबाव डाल करके कहा जा रहा है कि आप इस्लाम कबूल कर लीजिए। या आपने सुना होगा बहुत सारे बौद्ध मंदिरों को अफगानिस्तान में तोड़ दिया गया, यहाँ पर बहुत कम आबादी अब बौद्ध धर्म से संबंधित बचा है। यही हाल बांग्लादेश में है। तो इसलिए कहा जा रहा है कि यदि यहाँ पर लोग हैं और भारत इस क्षेत्र का, दक्षिण एशिया का एक बड़े भाई की भूमिका में है, और ये जो अल्पसंख्यक हैं यहाँ पर हिंदू, सिख, ईसाई, पारसी, जैन और बौद्ध, इसकी अच्छी खासी तादाद भारत में है, इसलिए भारत जो है इनको अपने यहाँ नागरिकता देने के लिए तैयार हो जाता है। यहाँ पर एक चीज और समझिए, नेपाल भी भारत का पड़ोसी देश है, लेकिन नेपाल के जो अल्पसंख्यक को नहीं दिया गया है और ना ही हिंदू अगर दिया जा रहा है तो नेपाल के हिंदू को नहीं दिया जा रहा है, क्योंकि नेपाल में हिंदू जो है बहुसंख्यक है और धार्मिक आधार पर उनका उत्पीड़न नहीं हो रहा है। ऐसे ही भूटान के यहाँ पर बौद्ध धर्म से संबंधित लोग हैं, श्रीलंका के जो बौद्ध धर्म हैं या तमिल लोग हैं उनको भी यह अधिकार नहीं दिया गया। म्यांमार से यहां एक प्रश्न होता है कि म्यांमार में जो रोहिंग्या हैं, है ना, रोहिंग्या समुदाय है, इनको क्यों नहीं फिर यह अधिकार दिया गया? क्योंकि म्यांमार जो है वहां पर बौद्ध धर्म जो है वह बहुसंख्यक तादाद में है और रोहिंग्या जो है यहाँ पर अल्पसंख्यक है। आप जानते हैं कि यहाँ पर रोहिंग्या का उत्पीड़न हुआ, ये जो है भारत और बांग्लादेश अन्य पड़ोसी देशों में गए हैं शरण लेने के लिए, तो यह CAA रोहिंग्या को क्यों नहीं शरण दे रहा है, यह एक बड़ा प्रश्न विवाद का बना हुआ है। ठीक है, तो ये सभी चिंताएं भी इस मुद्दे से जुड़ा हुआ है। आप यहाँ पर फिलहाल इन चीजों को समझ लीजिए, ये मामला आपको क्लियर हो गया होगा कि ये तीन देश हैं और ये छह गैर मुस्लिम जो है धार्मिक आधार पर उत्पीड़न और अल्पसंख्यक, इन्हीं को ये अधिकार दिया जाएगा। इतना मामला क्लियर है। ठीक है, इन्हें भारत की नागरिकता प्राप्त करने के लिए पासपोर्ट, क्योंकि पासपोर्ट की जरूरत होती है या फिर वीजा की जरूरत होती है, बाकी जो दस्तावेज होते हैं इन तरह के किसी भी दस्तावेज की जरूरत नहीं होगा। जो ऑनलाइन प्रक्रिया में जो जरूरी चीजें मांगी जाएगी वह बस उन्हें इतना दे देना है। इन समुदाय को विदेशी अधिनियम 1946, ये अधिनियम आपके लिए जानना जरूरी है। विदेशी अधिनियम 1946 और पासपोर्ट अधिनियम 1920 के अंतर्गत किसी भी आपराधिक मामले से भी इन्हें छूट दिया गया है। ये अधिनियम भारत में अवैध रूप से प्रवेश करने और वीजा या परमिट समाप्त होने के बाद भी कुछ लोग जैसे देश में छुप करके रहने लग जाते हैं, इसके लिए जो दंड देने की व्यवस्था से संबंधित ये वाला मामला होता है। इनके लिए भारत की नागरिकता प्राप्त करने के लिए आवश्यक 11 वर्षों तक देश में निवास की शर्त को घटा करके 5 वर्ष ही कर दिया गया है। जो रेगुलर प्रोसेस है उसमें 11 वर्ष दिया गया है, उसकी मैं बात आपको बता दूंगा। तो इनके लिए 5 वर्ष कर दिया गया है। जो 5 वर्ष यहां पर निवास कर लेते हैं तो फिर उन्हें नागरिकता के लिए वो पात्र हो जाएंगे। वर्तमान में देशीयकरण द्वारा भारत की नागरिकता प्राप्त करने का नियम क्या क्या है, जरा उसको देखिए। कोई व्यक्ति विगत 14 वर्षों में 11 वर्षों तक भारत में रहा हो। दूसरा कंडीशन क्या है, पिछले 12 महीने से वह देश में रह रहा हो। एक और कंडीशन है, CAA उन लोगों पर लागू नहीं होता है जो वर्तमान में भारतीय नागरिक हैं। तो इसको लेकर के जो भ्रम है, विवाद है, वह यह है कि भारत में जो लोग हैं उनके अधिकार छिन जाएंगे। खास करके मुस्लिम समुदाय को लेकर के यह भ्रम है कि जो भारत में जो मुस्लिम समुदाय है उनकी नागरिकता चली जाएगी, ऐसी कोई बात इस अधिनियम में है ही नहीं। ध्यान देना है, भारत के जो मुसलमान हैं यह अधिनियम उनको लेकर के कोई बातें नहीं करता है। वो देश के नागरिक पहले भी थे, वो नागरिक बने रहेंगे। लेकिन जो बाहर के हैं, यहां पर यहाँ के जो बातें कर रहे हैं पाकिस्तान, अफगानिस्तान या बांग्लादेश, यहाँ के मुसलमानों को CAA के माध्यम से नागरिकता नहीं दी जाएगी। जो रेगुलर प्रोसेस है उसके आधार पर उन्हें नागरिकता लेना है तो आना पड़ेगा। यहाँ सिर्फ जो अल्पसंख्यक और धार्मिक आधार पर उत्पीड़ित हैं CAA उन्हीं को नागरिकता देने की बात करता है। तो ये मामला समझ में आ गया कि भारतीय नागरिक जो है उससे संबंधित ये मुद्दा है ही नहीं, तो इसके तहत चिंता करने की कोई बात नहीं है। जो एक भ्रम है उसको भी दूर करना जरूरी है। CAA के संबंध में चिंताएं क्या-क्या हो सकती है इसको देख लीजिए। यह वर्ष 1985 के असम समझौते का खंडन करता है। अब यहां पर समझना है कि वर्ष 1985 का असम समझौता क्या रहा है। देखिए, अगर इस जगह को आप भारत के मैप को देखेंगे, ध्यान से इस जगह को देखिए, तो यह जो नॉर्थ ईस्ट का हिस्सा है, सेवन सिस्टर्स इसे कहते हैं, ठीक है, ये वाला पूरा हिस्सा सात राज्य और एक यहाँ पर अगर आप जोड़ देंगे तो सिक्किम भी आ जाता है। तो इस एरिया में देखा गया है कि लगातार घुसपैठ होता रहा है। घुसपैठ कहाँ से होता रहा है, तो देखिए यहाँ पर बांग्लादेश है, तो यह एरिया देखिए बांग्लादेश के साथ एक लंबी सीमा साझा करता है, ठीक है। उसके बाद म्यांमार के साथ भी सीमा साझा करता है, यहाँ पर देखेंगे तो इस एरिया में लगातार घुसपैठ होता रहा है। तो यहाँ के मूल निवासियों का आरोप रहा है कि हमारे यहाँ जो लोग हैं उनकी तादाद कम हो रही है और घुसपैठियों की तादाद जो है वह बढ़ती जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पर इसको लेकर के कुछ प्रावधान किया गया था। वर्ष 1985 असम समझौता क्या था? असम समझौते के अनुसार 25 मार्च 1971 के बाद बांग्लादेश से आने वाले अवैध प्रवासियों, मैंने पहले कहा था घुसपैठिए की बात, तो अवैध प्रवासियों जो कि किसी भी धर्म से हो सकता है, वो हिंदू भी हो सकता है, वो ईसाई भी, पारसी भी हो सकता है, कोई भी अवैध प्रवासी हैं उनको निर्वासित कर दिया जाएगा। 25 मार्च 1971 जो है एक डेट तय किया गया था। धर्म के आधार पर नागरिकता की बात को जरा समझिए। संविधान के अनुच्छेद 14 का उल्लंघन ये कहा जाता है। जैसा कि मैंने कहा कि संविधान जो है फंडामेंटल राइट के तहत अनुच्छेद 14 आता है और हमारे संविधान को छह भाग में वर्गीकृत किया गया है और छठे भाग जो है, ये छह भाग जो है उसमें से पहला जो है वह कहता है समानता की बात करता है। ध्यान दीजिए, हम एक गुलाम राष्ट्र हुआ करते थे, मतलब ब्रिटिश शासन था, तो जाहिर सी बात है स्वतंत्रता सबसे पहले हमारे लिए मायने रखता था, है ना। क्योंकि हम नव स्वतंत्र राष्ट्र हुए थे उन्नीस सौ सैंतालीस में, हमारे लिए स्वतंत्रता मायने रखता था। लेकिन हमारे संविधान का अगर फंडामेंटल राइट्स आप देखेंगे तो उसमें आप 14 से 18, ये अनुच्छेद 14 से 18 जो देखेंगे, यह पूरी तरह से समानता की बात करता है, है ना। और उसके बाद 19 से स्वतंत्रता की बात शुरू होती है, यानी कि हमारे संविधान निर्माताओं ने स्वतंत्रता के ऊपर समानता को समझा और समानता को पहले रखा, ठीक है। इसलिए अनुच्छेद 14 का बहुत बड़ा महत्व हो जाता है। लेकिन यहाँ पर इस कानून पर यह आरोप लगता रहा है कि यह संविधान के अनुच्छेद 14, जिसका एक ऐतिहासिक महत्व रहा है, एक सामाजिक महत्व रहा है, उसका उल्लंघन करता है और यह समानता के अधिकार को त्यागता है। यानी कि समानता के अधिकार के त्यागने का तात्पर्य यह भी हो जाता है कि यह जो अनुच्छेद है वह चाहे कि भारतीय नागरिक हो और या विदेशी हो, दोनों पर लागू होगा। लेकिन यहां आपने देखा होगा कि मैंने कहा था गैर मुस्लिम छह समुदाय, यानी कि मुस्लिम उसमें शामिल नहीं था, तो समानता के बात को यह कहीं ना कहीं नकार रहा है, धर्म के आधार पर भेदभाव करता हुआ यह कानून आपको नजर आता है। लेकिन एक बात समझना है यहाँ पर कि कहीं ना कहीं आपको रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाने की बात यही संविधान कहता है, तो युक्ति युक्त जो है आप तर्कसंगत बातें कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक विवाद है, बहुत बड़े स्तर पर इस चीज की चर्चा करने की जरूरत है। जैसा मैंने पहले भी कहा था, श्रीलंका के तमिल हैं या तिब्बती बौद्ध हैं, म्यांमार के हिंदू रोहिंग्या इसके तहत शामिल नहीं किए गए हैं, और जो खास करके म्यांमार के रोहिंग्या समुदाय को शामिल नहीं किया गया CAA के तहत, यह विवाद का बड़ा मुद्दा बना था। नागरिकता अधिनियम 1955 को जरा देखते हैं। मैंने पहले भी कहा था कि 2019 का जो मामला है यह संशोधित मामला है। तो संशोधन हुआ कहां पे? तो नागरिकता अधिनियम 1955 में। तो जरा हम नागरिकता अधिनियम 1955 के प्रावधान को सही से समझ लेते हैं। देखिए, भारतीय नागरिकता के अधिग्रहण और समाप्ति की प्रावधान की बात करता है, यानी कि आप भारत के नागरिक बनेंगे उसके लिए क्या क्या नियम कानून है, क्या प्रावधान है, और कोई व्यक्ति भारत की नागरिकता त्याग करना चाहता है स्वेच्छा से या उसको भारत की नागरिकता से उसकी नागरिकता खत्म कर दी जाती है, उसका भी प्रावधान जो है नागरिकता अधिनियम 1955 के तहत बताया गया है। नागरिकता प्राप्त करने के पांच तरीकों को यह निर्धारित करता है। पांच तरीका, जन्म के आधार पर, वंश के आधार पर, पंजीकरण द्वारा, देशीयकरण द्वारा, या फिर किसी क्षेत्र का समावेशन हो जाए। मान लीजिए कि जैसे कि बलूचिस्तान है और बलूचिस्तान का समावेशन भारतीय क्षेत्र में हो जाता है, भारतीय संविधान के अंतर्गत बातें आ जाती है, तो जो भी बलूचिस्तान के नागरिक होंगे उनको भारत की नागरिकता मिल जाएगी। जैसे कि उन्नीस सौ बासठ वगैरह में क्या हुआ, गोवा जो है उसका समावेशन, वो उस क्षेत्र का समावेशन भारत के ध्वज में हो गया, भारत के संविधान वहां पर लागू हुआ, तो उसके निवासियों को भारत की नागरिकता दे दी गई थी। इसका मतलब हुआ क्षेत्र के समावेशन के तहत ये नागरिकता मिल जाएगी। मामला समझ में आ रहा है? चलिए आगे बढ़ते हैं। नागरिकता अधिनियम 1955 की धारा 9 को जरा समझ लेते हैं, क्योंकि यह हमारे लिए जरूरी हो जाएगा। धारा 9 क्या कहता है? नागरिकता को समाप्त करने के तीन तरीके की बात करता है। नागरिकता प्राप्त करने के पांच तरीके मैंने बताए, नागरिकता समापन की तीन तरीके जो हैं वह यह 1955 का जो नागरिकता अधिनियम है उसके धारा 9 की तहत किया गया है। क्या क्या बातें तीन है, देखिए, स्वेच्छा से अपनी नागरिकता का त्याग कर देना। कोई व्यक्ति चाहता है कि अब मैं भारत का नागरिक ना रहूं, अब मैं कनाडा का नागरिक हूं, और वहां की नागरिकता वह ग्रहण कर लेता है, स्वेच्छा से भारत की नागरिकता त्याग करता है, तो यह हो सकता है। स्वेच्छा से किसी और देश की नागरिकता ग्रहण करता है तो भारतीय नागरिकता स्वयं ही समाप्त हो जाएगी। कोई व्यक्ति है जो यूएसए की नागरिकता प्राप्त कर लेता है तो उसकी भारत की नागरिकता जो है समाप्त हो जाएगी, यानी कि एक ही समय में वह दो देश का नागरिक नहीं हो सकता। भारत की संविधान इसके लिए जो है अलाउ नहीं करती है, इसका कोई प्रावधान नहीं है। भारत सरकार को निम्नलिखित शर्तों के आधार पर अपने नागरिकों की नागरिकता समाप्त करने का अधिकार है। भारत सरकार को कहा गया है, एक शब्द यहां पर ध्यान रखिए, यानी कि नागरिकता को लेकर के जितने भी नियम प्रावधान है उसकी पूरी शक्ति किसके तहत निहित की गई है? केंद्र सरकार के तहत। किसी भी राज्य सरकार को यह अधिकार नहीं दिया गया है। तो यहां पर एक जैसे ही इन सब चीजों पर आए ना तो थोड़ा सा डिटेल से पढ़िए। जाहिर सी बात है, तीन सूची जो होता है, संघ सूची होता है, राज्य सूची हो गया, और एक सूची कौन सा है, समवर्ती सूची। तो आपको अब इसको भी थोड़ा सा पढ़ लेना है, विस्तार से चीजों को पढ़िए, क्योंकि UPSC जो है वही एग्जैक्ट ना पूछ के उसके इर्द गिर्द के चीजों को पूछ ले आपसे। इसीलिए यह जो मुद्दा आ जाएगा संघ सूची का विषय हो जाएगा, ठीक है। केंद्र सरकार को पूरी तरह से हमारा संविधान यह शक्ति देता है। तो यहाँ पर भारत सरकार को कुछ बातें बताई गई है कि भाई आप इसके आधार पे अपने नागरिकों की नागरिकता समाप्त कर सकते हैं, मनमानी ढंग से सरकार किसी का नहीं कर सकती है। तो क्या-क्या आधार हैं, देखिए कोई नागरिक हो, भारत का नागरिक हो, लेकिन लगातार सात वर्षों से भारत से बाहर रह रहा हो और भारत सरकार पाती है कि अब वो इच्छुक नहीं है, तो यहां पर यह मामला किया जा सकता है। अवैध तरीके से भारतीय नागरिकता वह प्राप्त की हो तब भी यह हो सकता है। देश विरोधी गतिविधि में अगर कोई शामिल हो जाए तब भी, या ऐसा देखे भारत सरकार की कोई व्यक्ति है वह संविधान का अनादर कर रहा है, संविधान में उसकी आस्था नहीं है, तब भी उस व्यक्ति की नागरिकता भारत सरकार समाप्त कर सकती है। अब जरा हम यहां देख लेते हैं कि भारत के संविधान में नागरिकता से संबंधित प्रावधान कहां-कहां रखे गए हैं। जैसा कि मैंने पहले भी कहा था कि पांच से ग्यारह ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे ही देखिए CAA का चर्चा हुआ ना, तो आपको अनुच्छेद पांच से ग्यारह तक पूरी तरह से तैयार कर लेना चाहिए, क्योंकि यहां से प्रश्न बन सकता है और खास करके प्रीलिम्स का प्रश्न यहां से बिल्कुल बन सकता है। आगामी प्रीलिम्स जो है निकट ही है, इसको ध्यान में रखते हुए ये टॉपिक मोस्ट फेवरेट हो सकता है, तो इसको तैयार कर लीजिए। अनुच्छेद पांच थोड़ा थोड़ा सा हम आपको बताते चलते हैं। अनुच्छेद पांच जो कहता है किसी भी नागरिक से संबंधित बातों में कि किसी को नागरिकता वगैरह लेना है तो भारतीय संविधान के प्रारंभ जो है वह नागरिकता के यहां से इसकी शुरुआत बताई गई है। अनुच्छेद छह जो है भारत और पाकिस्तान के बीच विभाजन के समय पाकिस्तान से जो लोग भारत आ गए थे उनके नागरिकता की बात करता है। अनुच्छेद सात में तारीख तय किया गया है, एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पाकिस्तान चले गए जो भी लोग थे, नागरिक थे यहाँ पर, वह एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद वो पाकिस्तान चले गए, लेकिन बाद में भारत वापस आ गए थे, उनके लिए यदि नागरिकता का प्रावधान होगा तो अनुच्छेद सात के तहत यह किया जाएगा। उसके बाद अनुच्छेद आठ की बात करते हैं। भारत से बाहर रहते हैं, कोई भी ऐसा व्यक्ति है जो भारत से बाहर रहता है, नागरिकता चाहता है, लेकिन भारतीय मूल का यदि है, उसका मूल वंश भारत है। मैंने बताया था कि पांच तरीके हैं नागरिकता प्राप्त करने के, तो जन्म और दूसरा मैंने वंश बताया था, है ना, तो मूल भी वहां पर काम कर जाएगा। कोई भी व्यक्ति जो भारत में पैदा हुआ था या उसके माता-पिता या दादा-दादी में कोई एक भारत में पैदा हुआ था, वह खुद को भारतीय नागरिक के रूप में पंजीकृत करा सकता है। तो जन्म, वंश और एक मैंने बताया था पंजीकृत। देशीयकरण जिसके आधार पर नागरिकता मिल सकती है वो मैंने पहले ही बता दिया था, वह भी हो जाता है। अनुच्छेद नौ उसके बाद क्या कहता है, यदि कोई भारतीय नागरिक स्वेच्छा से किसी विदेशी देश की नागरिकता प्राप्त कर लेता है तो उसे भारत की नागरिकता रखने की अनुमति नहीं दी जाएगी, उसकी नागरिकता स्वतः ही समाप्त हो जाती है। अनुच्छेद दस जो है वह नागरिकता के अधिकारों की रक्षा करता है, ठीक है। और अनुच्छेद ग्यारह जो है संसद को नागरिकता संबंधी कानून बनाने की शक्ति देता है। तो यानी कि ये जो CAA ये जो हुआ नागरिकता अधिनियम 1955 में जो संशोधन करके CAA लाया गया 2019 में, तो वह किसके तहत किया हो गया? अनुच्छेद 11 के तहत लाया गया। संसद ने पार्लियामेंट में नागरिकता संबंधित कानून जो है उसको अपने इस शक्ति का इस्तेमाल करते हुए यह कानून बनाया, इसमें संशोधन किया। तो यह पूरा मुद्दा आपको समझ में आ गया। मुख्य चिंता का विषय जो इसको लेकर के था वो यही था कि यहां पर जो जोड़ा गया कि 31 दिसंबर 2014 से पहले की बात की गई, छह गैर मुस्लिम वर्ग। अब छह गैर मुस्लिम वर्ग, वहां पर एक शब्द जोड़ा गया धार्मिक आधार पर ही उत्पीड़न, ठीक है। तो हिंदू हो, चाहे बौद्ध हो, जैन हो, सिख हो, ईसाई हो, पारसी हो, ये जो अल्पसंख्यक वर्ग हैं इनको ही CAA के माध्यम से भारत की नागरिकता दी जाएगी। तो यहां मुसलमानों के लिए जगह नहीं दिया गया है और यही विवाद का इसके लिए कारण बना। एक तर्क ये दिया गया, चूंकि ये तीन देश जो आसपास के हैं, चाहे वो बांग्लादेश के रहे हों, चाहे वो पाकिस्तान की बात कीजिए या अफगानिस्तान की बात कीजिए, तो गैर मुस्लिम शब्द का इस्तेमाल किया गया। तो वजह यह है कि इन तीनों देशों में, आसपास के जो तीन देश हैं, यहाँ पर मुस्लिम जो हैं वह बहुसंख्यक आबादी में है। लेकिन फिर दूसरी तरफ यह प्रश्न उठ पड़ता है कि म्यांमार को लेकर के तो ये बात नहीं है, म्यांमार में बौद्ध आबादी जो है वह बहुसंख्यक है और वहां पर रोहिंग्या मुसलमान जो है वह अल्पसंख्यक है। और जग जाहिर है कि रोहिंग्या मुसलमान प्रताड़ित हुए हैं और धार्मिक आधार पे ही हुए हैं। तो फिर CAA के माध्यम से रोहिंग्या मुसलमान को भारत में CAA के माध्यम से नागरिकता देने का प्रावधान क्यों नहीं किया गया? तो ये सब कुछ विवादें इसको लेकर के बना हुआ है। अब यह देखना होगा कि गृह मंत्रालय के जो अधिकारी ने कहा है कि सरकार इस पर काम कर रही है और जल्द ही ये अधिसूचित कर दिया जाएगा। एक दो महीने का समय बताया गया है कि एक दो महीने में इसके लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया पोर्टल के माध्यम से तैयार कर दी जाएगी। तो इस पर नजर बनाए रखिए, विस्तार से आपको इसको अध्ययन करने की जरूरत है, ठीक है। मुख्य प्रश्न क्या हो सकता है इस पे ये देख लेते हैं। एक मेंस का प्रश्न, नागरिकता संशोधन विधेयक 2019। तो एक बात समझ में आ गई कि यह विधेयक की बात करता है, इसकी मुख्य विशेषताओं की बात करना है आपको। सबसे पहले प्रश्न के कीवर्ड को मैं बताता चलता हूं, आप उससे समझ लीजिए। मुख्य विशेषताओं पर चर्चा करते हुए इससे संबंधित प्रमुख चिंताओं को स्पष्ट करना है। तो सबसे पहले आपको क्या बताना है कि ये जो विधेयक है यह कब लाया गया, क्या इसके प्रावधान है और मुख्य विशेषता इसके तहत क्या हो जाएगा। तीन देश की चर्चा करनी है, छह जो है धार्मिक आधार पे यहाँ पर जो अल्पसंख्यक बताए गए हैं उसका किस तरह से CAA के तहत नागरिकता दिया जाएगा, क्या प्रावधान किया गया है, तारीख 31 दिसंबर 2014 से पहले रखा गया है। इन सब चीजों को मुख्य विशेषताओं में लिखना है। उसके बाद प्रमुख चिंताओं को लेकर के बातें करनी है, इसको लेकर के चिंता मतलब विवाद क्यों है आखिर, इस तरह से बातें की क्यों की गई है एक इस कानून को लेकर के, उसमें रोहिंग्या का भी चर्चा लास्ट में कर दीजिएगा और धार्मिक आधार पर रख सकते हैं। प्रमुख चिंता की जब आप बात करेंगे तो थोड़ा सा आप यहां पर लिख रख दीजिएगा कि इसकी जरूरत क्यों है, यह जरूरी क्यों है, आवश्यकता इस कानून की क्यों रही, और उसमें आप क्या कर सकते हैं, सरकार का पक्ष भी शामिल कर सकते हैं। ये एक दो लाइन में आप कर देंगे तो ये ज्यादा अच्छा हो जाएगा, तो आंसर आपका बैलेंस हो जाएगा। इसको आप 150 या बहुत लोगों को होगा कि थोड़ा सा ज्यादा लिखें, तो 250 शब्द में भी इसका आंसर लिख करके आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। चलिए, या एक काम आप ये भी कर सकते हैं कि इसका आंसर लिख करके आप क्लासरूम में अगर आते हो तो आप वहां भी चेक करवा सकते हैं। एक प्रश्न है प्रीलिम्स के स्तर का और ये प्रश्न भी काफी इंपॉर्टेंट है, इसका जवाब मैं नहीं दूंगा, लेक्चर में हमने डिस्कशन किया है, तो इसका जवाब आपको ढूंढना है और कमेंट बॉक्स में लिखना है। कोई यहाँ पर स्टेटमेंट दिया है, कोई स्टेटमेंट गलत हो तो गलत क्यों है यह भी आपको बताना है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सबसे पहले स्टेटमेंट का पूछला शब्द देखिए, पूछा गया है कौन सा स्टेटमेंट सही है, ठीक है। तो इसके आधार पर चलते हैं। नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तीन कथन दिया गया है, विचार करना है। इसके माध्यम से नागरिकता अधिनियम 1955 में संशोधन किया गया, ये बातें हमने चर्चा किया गया किया है। इसके तहत पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से आए सिर्फ हिंदू समुदाय के लोगों को भारतीय नागरिकता दी जाएगी। यहां पर ध्यान देना है कि जब भी प्रश्न में ये सिर्फ, केवल ऐसे शब्द नजर आ जाएं तो थोड़ा सा ठहर के उस स्टेटमेंट को बार बार पढ़िए, कुछ बातें वहां पर छुपी हुई होगी। इसके तहत भारत की नागरिकता प्राप्त करने के लिए पासपोर्ट एवं वीजा जैसे दस्तावेजों की आवश्यकता नहीं है। तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है उसके आधार पर यहां पर चार विकल्प दिया गया है। चार विकल्प में से कोई एक ही सही होगा, जो भी आपको सही लगे उसका चयन करके कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखिए। कोई स्टेटमेंट गलत है तो वह गलत क्यों है यह भी आप विस्तार से बताइए। आप अपना इस पर विचार जरूर रखिए कि CAA जो है इसमें गैर मुस्लिम शब्द का जो इस्तेमाल किया गया है, क्या यह जरूरी था? क्या मुसलमानों को भी CAA के तहत नागरिकता मिलनी चाहिए थी? खास करके रोहिंग्या मुसलमान को लेकर के आप क्या सोचते हैं, क्योंकि धार्मिक आधार पर उत्पीड़न की बात की गई और अल्पसंख्यक भी कहा गया, तो म्यांमार में रोहिंग्या मुसलमान अल्पसंख्यक हैं, धार्मिक आधार पर उनका उत्पीड़न हुआ है, फिर भी CAA में भारत सरकार उनको शामिल नहीं किया है, तो इसकी वजह क्या हो सकती है? क्या सरकार को इसमें कुछ बदलाव करने चाहिए? तो इन सभी चीजों पर आपका क्या विचार है, इसको जुड़ी हुई जो आपकी चिंताएं हैं या आप इससे सहमत हैं, पक्ष विपक्ष में जो भी बातें हैं कमेंट बॉक्स में दो मिनट लगेगा, अपने विचार से हमें अवगत जरूर कराइए। आज के इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं, किसी दूसरे लेक्चर में किसी दूसरे मुद्दे के साथ आपसे मुलाकात होगी। अपना बेहद ख्याल रखिए। Thank you.